नमश्कार दोस्तों वेलकम बैक टो मैं चानल आज मैं आपको बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज बताने वादी हूं जो कि आपको आपके लंग्स को हेल्दी और स्टॉंग बनाने वाला है यसे कि आपको पता है कि इतने वाइरल्स डिजीज फैल रहे हैं तो आपका इल्मिन् को दोस्तों यह एक्सरसाइज आपके घर के हर एक मेमबर को करना है इस्पेशली जिनको प्रॉब्लम है जिनको अस्थमा का प्रॉब्लम है या फिर जो लोग स्मोंकिंग करते हैं उनके लंग्स काफी बीक हो जाते हैं और यह वेली प्रोन फोर अगर लांग् सो यह सबसाइज हर इंसान को कामाने वाला है वैदर इस यंग्स्टर बड़ए इस मिदल इस वह लेज तो अब मैं बताओंगी कि आपको करना किया है आपको ब्रीद इन और ब्रीद आउट वाला एक्ससाइज करना है सबसे पहले आपको पूरा ऑक्सिजन अपने लंग्स में भरना है आज इन पूरे दो सेकेंड तक जितना आप खीच सकते हैं उतना आपको खीचना है पूरे अपने लंग्स को फिल इन कर देना है और आपको उसको होल्ड करके रखना है अल्मूस एट सेकेंड तक मनी मन में आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह काउंट करिये और उसको भूज ल अब उसको आपको दिरे दिरे एक्सेल करना है अब मैं बताऊंगी कि आपको एक्सेल कैसे करना है और इसे छोड़ने देना है आपको एजियू करना है कि जैसे आपने कोई स्ट्रोग को होल्ड किया है आपके लिप्स को आपको ऐसे करना है इतना ही आपको स्पेस होना चाह कि आपको करना है आपको एजिम करना होगा कि आपने जैसे स्ट्रॉ होता है जो अपने नाजिल पानी पीते हैं वह वाले स्ट्रॉ आपको एजिम करना कि आपने वह रखा है और उसी से आपको लिकाना है आप चाहे तो एक स्ट्रॉ भी यूज कर सकते हैं और पानी में आप ज छोड़ सकते हैं जितना दिए दिए आप ऑक्सेजिन एक्सवियर करेंगे उतना ज्यादा इफेक्टिव होगा यह एक्सरसाइज आपके लिए तो दोस्तों इस तरह आपको एक्सरसाइज करना है सुबह शाम दो बार आपको 10-10 करना है और रेगुलर्ली करना है और भर के हार सब्सक्राइब को जरूर करना है सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन पाइग